बॉर्ड अगावर्स का ट्रोफी शुरू होने में रह गए हैं सिर्फ दो दिन और इंडिया के बोलिंग कोच मॉर्णे मॉकल ने आज प्रेस कॉन्फरेंस अटेंड करी वहाँ पर प्रेस कॉन्फरेंस में मॉर्णे मॉकल से जस्पीद बुमरा के बारे में सवाल पूछे गए और इंडिया का जो पेस बोलिंग अटाक है उसके बारे में काफी सवाल करे गए तो बुमरा के बारे में तो ये पूछा गया मौने मौकल से कि जस्पीत बुमरा जो है वो पहले टेस्ट में रोहिच शर्मा की अपसेंस में कप्तानी करते वे नज़र आएंगे तो उसी पे मॉने मॉकल के opinions पूछे गए और ये पूछा गया कि बुमरा कितने तैयार है पहले test में कपतानी करने के लिए तो वहीं पे मॉने मॉकल ने उनका जवाब देते वे ये कहा कि जस्पीद बुमरा is a leader and that shows in him मतलब ये उनके अंदर देखता है कि वो एक born leader है और वो पहले भी भारत की कपतानी test cricket में कर चुके है T20 cricket में कर चुके है तो उनके लिए ये पहली बार तो है निए तो इसलिए उनको लगता है कि जस्पीद बुमरा जो है बहुत ही confident एक leader है और जो भी जितने ये young pacers team में है चाहे वो आकाश दीप हो गए प्रसित कृष्णा हो गए या और भी जितने pacers हैं इस team में वो सब बुमरा की तारीफ करेंगे या फिर बुमरा की तरफ देखेंगे they will look up to him and will learn a lot from him तो इसका मतलब वो बुमरा से काफी जादा कुछ सीखेंगे और जब बुमरा कप्तानी करेंगे तो वो pacers को और बाकी जो bowlers है team में उनको बहुत अच्छे से handle करना जानते तो यही उन्होंने बुमरा की खासियत बताई और यह बताई कि बुमरा is very much ready to lead the team and all the bowlers and all the team will look up to him as a senior